Hello guys and welcome to our channel. My name is Rahul Bhagat and you are watching Bright Academy channel. आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं IITs college vs rank, यानी कि अपन देखेंगे कितने rank में जो है कौन सी आईआईटी हमें मिलेगी। IITs की ओपनिंग और क्लोजिंग rank देखेंगे अपन कि कितने rank हमारे रहेंगे तो अपन इस आईआईटी में एडमिशन ले पाएंगे और कितना minimum rank होना चाहिए इस आईआईटी में एडमिशन लेने के लिए। तो अपन एक एक करके देखेंगे और ये अपन बात करेंगे obc कैटेगरी के लिए, तो अपन इसमें obc कैटेगरी के लिए सिर्फ बात करेंगे, ठीक है। तो अपन यहाँ पे एक एक करके देखेंगे, पहले 19 का देखेंगे फिर 20 का देखेंगे, 2019 का 2020 का, दोनों पर हम लोग कंपेयर भी करेंगे कि कितने का डिफरेंस है, ठीक है। तो अपन सबसे पहले स्टार्ट करेंगे, पहला है हमारे पास आईआईटी खड़गपुर से। तो आईआईटी खड़गपुर पे अगर बात करें, हम पहले बात कर लेते हैं कंप्यूटर साइंस ब्रांच पे। तो कंप्यूटर साइंस ब्रांच पे जो है cutoff जो है 149 तक गया हुआ है, ठीक है। तो ये अपन बात कर रहे हैं 2020 की, यानी कि 2020 में अगर आपके rank आईआईटी के अंदर obc rank जो है आपका 149 रहता है तो आप वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं कंप्यूटर साइंस ब्रांच में, ठीक है। और अगर 2019 की बात करें तो उसमें था 119, यानी कि आप देख सकते हैं डिफरेंस कितना का है, डिफरेंस 30 का है 2019 से 2020 के अंदर में। तो इस बार भी अपन ऐसा प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि 30 प्लस माइनस 30 का जो है डिफरेंस हो सकता है, ठीक है। ये एग्जैक्ट नहीं बोला जा सकता है, ठीक है, वो तो रिजल्ट आने के बाद काउंसलिंग होगा उसके बाद ही पता चलेगा, लेकिन अभी अपन बस प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कितना cutoff जो है वो जा सकता है। तो अपन अगर बात करें कि जो हमारा आईआईटी खड़गपुर के अंदर जो भी आ, मतलब नीचे का ब्रांच है जहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हैं, तो वहाँ पे rank आपका होना चाहिए, यानी कि आप क्लोजिंग rank इसको बोलेंगे 3875, जो कि 2020 का है। और ये आप ब्रांच देख सकते हैं क्या है ये, एग्रीकल्चरल एंड फूड इंजीनियरिंग, ठीक है। तो यहाँ 3875 आपका rank तक जो है एडमिशन मिल सकता है 2020 के अनुसार। लेकिन अगर 2019 में देखें तो यहाँ पे है 3509, तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि 300 रैंक्स का है वो जो है डिफरेंस है। ऐसा ही कुछ इस बार भी होने वाला रहेगा, ठीक है। और अगर आप आगे बात करें कि अगर आप डुअल डिग्री के लिए देखते हैं, यानी कि बीटेक प्लस एमटेक जो कि 5 साल की कोर्स रहती है, तो वहाँ पे देखें तो माइनिंग सेफ्टी इंजीनियरिंग में 4592 जो है हमारा क्लोजिंग rank था, ठीक है, obc कैटेगरी के लिए, ठीक है। तो इस वीडियो में अपन obc कैटेगरी की ही बात करेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखते हैं आईआईटी बॉम्बे के लिए। तो आईआईटी बॉम्बे में सबसे पहले अगर सीएस की cutoff देखें तो वो है 44, यानी कि 2020 में 44 rank तक आपको जो है आईआईटी बॉम्बे में सीएस मिल जाती। और 2019 की बात करें तो यहाँ पे 37, तो आप देख सकते हैं डिफरेंस कितना है, 437 का डिफरेंस है। तो इस बार भी कुछ ऐसा ही होने वाला रहेगा, ठीक है, प्लस माइनस 7 हो सकता है, ठीक है। आगे बात करें क्लोजिंग rank की आईआईटी बॉम्बे में, तो आईआईटी बॉम्बे में क्लोजिंग rank जो है हमारा 2020 में 2185 था, जो कि मेटलर्जी ब्रांच के लिए था। और 2019 में देखें तो 1910 जो है वो cutoff था। तो आप यहाँ पे भी डिफरेंस देख सकते हैं कि करीब 200 का डिफरेंस है, ठीक है। तो इस बार भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। अगर आप आगे बात करें कि डुअल डिग्री की बात करें बीटेक प्लस एमटेक, तो आप इन्वायरमेंटल साइंस एंड इंजीनियरिंग में यहाँ पे डुअल डिग्री कर सकते हैं अगर आपका rank 3235 से के अंदर रहा तो। लेकिन यहाँ पे ये जो है 2020 का है, 2021 में कुछ ना कुछ डिफरेंस ज़रूर आएगी, ठीक है। अगर आगे नेक्स्ट बात करें आईआईटी मद्रास की, तो आईआईटी मद्रास में आप देख सकते हैं सीएस की cutoff वो 92 है, ठीक है, 2020 में। और 2019 की बात करें तो 83 जो है हमारा cutoff था। और आगे बात करें अपन आ, जो भी क्लोजिंग rank था हमारा आईआईटी मद्रास के लिए, तो वो था 3423 नेवल एंड ओशन इंजीनियरिंग के लिए। और अगर 2019 की बात करें 2418, तो आप देख सकते हैं डिफरेंस क्या है। तो उसी तरीके से डिफरेंस हो सकता है इस बार भी। अगर आप डुअल डिग्री की बात करें तो 5227 जो है cutoff गया था डुअल डिग्री के लिए बायोलॉजिकल इंजीनियरिंग में के अंदर, ठीक है। अगर नेक्स्ट बात करें आईआईटी कानपुर, आईआईटी कानपुर का cutoff देखें, सबसे पहले सीएस की बात कर लेते हैं तो 152 जो है हमारा 2020 का सीएस का cutoff था और 133 जो है हमारा 2019 का cutoff था। अगर बात करें आप क्लोजिंग rank की, तो क्लोजिंग rank 3669 था बायो बायोलॉजिकल इंजीनियरिंग के लिए आपका क्लोजिंग rank था 2020 में। और अगर 2019 की बात करें तो ये था 3399। तो आप डिफरेंस देख सकते हैं, बिल्कुल आप देख सकते होंगे सारे सारे IITs के अंदर जो डिफरेंस है वो थोड़ा बहुत मिलता जुलता नज़र आ रहा है। तो इस बार भी कुछ ऐसा ही होने वाला है, ठीक है, आप यहाँ से प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ अपन आगे बढ़ते हैं तो अपन देखेंगे आईआईटी दिल्ली के बारे में। तो यहाँ पे देखें तो हमारा जो सीएस का cutoff है 2020 के अंदर वो है 83, यानी कि 83 rank जो है आपका OBC rank वो cutoff था सीएस के लिए। और 19 में बात करें तो 65 था, ठीक है। और अगर क्लोजिंग rank की बात करें तो टेक्सटाइल के अंदर क्लोजिंग rank था 3299, ठीक है, और 19 में 3258। और अगर आप डुअल डिग्री की बात करना चाहते हैं तो डुअल डिग्री में आपका 2066 जो है केमिकल इंजीनियरिंग के लिए था, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते होंगे कि आईआईटी कानपुर में आपका डुअल डिग्री के लिए कुछ नहीं था, यानी कि डुअल डिग्री के लिए कोई कोर्स नहीं है आईआईटी कानपुर के अंदर, इसलिए यहाँ पे ब्लैंक दिया गया है, ठीक है। आगे अपन बात करते हैं आईआईटी गुवाहाटी के लिए। तो आईआईटी गुवाहाटी के लिए अगर देखें तो हमारा कंप्यूटर साइंस का क्लोजिंग rank है 302, ठीक है, वो 2020 के लिए, और 288 जो है 2019 के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे करीब 24 rank का डिफरेंस आ रहा है। तो ऐसा ही कुछ रहेगा इस बार भी, तो आप ऐसा प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर क्लोजिंग rank की बात करें तो बायोटेक्नोलॉजी के लिए क्लोजिंग rank है five four three two eight two thousand twenty के लिए और three nine seven one two thousand nineteen के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फिर इसी के साथ तो आईआईटी रुड़की की बात करें तो यहाँ पे आपका कंप्यूटर साइंस की जो rank है वो cutoff है 205, ठीक है, वो 2020 के लिए था और 195 2019 के लिए। अगर बात करें क्लोजिंग rank की तो 3925 पॉलीमर साइंस इंजीनियरिंग के लिए था 2020 में और 3894 जो है आ, वो 2019 का cutoff था। अगर फिर बात कर लेते हैं अपन डुअल डिग्री की तो आप जियोलॉजिकल टेक्नोलॉजी में डुअल डिग्री कर सकते हैं। फोर सिक्स जीरो वन जो है इसका टू थाउजेंड ट्वेंटी में cutoff था। फिर आगे बढ़ते हैं अपन, तो नेक्स्ट अपन देखते हैं आईआईटी रोपड़, जो कि एक नई आईआईटी है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर cutoff देखें आप कंप्यूटर साइंस की तो वन ज़ीरो ज़ीरो फोर, ठीक है, तो वन ज़ीरो ज़ीरो फोर आपका जो cutoff था कंप्यूटर साइंस के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी में। और अगर आप टू थाउजेंड नाइनटीन की बात करें वन ज़ीरो वन ज़ीरो था, ठीक है। आप देख सकते रहे होंगे डिफरेंस, आप देख पा रहे होंगे कि कितना डिफरेंस जो है था दो साल के अंतर में, ठीक है। तो अगर आप फिर क्लोजिंग rank की बात करें तो ये फोर नाइन सिक्स टू जो है मेटलर्जी की क्लोजिंग rank है टू थाउजेंड ट्वेंटी में, और टू थाउजेंड नाइनटीन की बात करें तो फोर ज़ीरो सेवन ज़ीरो जो है वो rank थी, क्लोजिंग rank थी टू थाउजेंड नाइनटीन के लिए। और अगर बात करें डुअल डिग्री तो आईआईटी रोपड़ में कोई भी डुअल डिग्री कोर्स नहीं है, ठीक है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं अपन आईआईटी भुवनेश्वर की, तो यहाँ पे cutoff देखें सीएस के लिए एट फोर एट और हमारा जो है नाइनटीन के लिए cutoff देखें वन ज़ीरो थ्री ज़ीरो है, ठीक है। अगर बात करें अपन नेक्स्ट क्लोजिंग rank की तो क्लोजिंग rank है फोर एट सिक्स सिक्स, ठीक है, ये मेटलर्जी के लिए है। तो अगर नाइनटीन की बात करें तो थ्री सेवन फाइव नाइन, ठीक है। अगर आप डुअल डिग्री करना चाहते हैं तो आपका rank फाइव वन फाइव सिक्स होना चाहिए टू थाउजेंड ट्वेंटी के अनुसार, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन आईआईटी गांधीनगर। गांधीनगर की बात करें तो सी एस की टू थाउजेंड ट्वेंटी की cutoff है सेवन सिक्स सेवन और सिक्स वन सिक्स है टू थाउजेंड नाइनटीन की, ठीक है। अगर बात करें क्लोजिंग rank यानी मेटलर्जी की ही है क्लोजिंग rank यहाँ पे four six three, four six six three और आपका नाइनटीन में था फोर ज़ीरो थ्री ज़ीरो मेटलर्जी की ही, ठीक है। यहाँ पे भी डुअल डिग्री कोर्स जो है नहीं है, ठीक है, यहाँ पे इसलिए ब्लैंक छोड़ा गया है। फिर आगे बात करें आईआईटी हैदराबाद की। आईआईटी हैदराबाद की बात करें तो सीएस में टू टू एट जो है cutoff गया था टू थाउजेंड ट्वेंटी के लिए और टू एट्टी सेवन टू थाउजेंड नाइनटीन के लिए, सीएस की बात कर रहा हूँ मैं। और फिर अगर क्लोजिंग rank देखें तो क्लोजिंग rank बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में गया था थ्री नाइन वन सेवन का, जो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी का, और थ्री ज़ीरो थ्री फाइव जो था वो टू थाउजेंड नाइनटीन का cutoff था आपका मेटलर्जी का, ठीक है। आगे बात करते हैं आईआईटी जोधपुर, तो यहाँ पे cutoff देखें सीएस के लिए इलेवन एट्टी फोर और टू थाउजेंड नाइनटीन में सीएस की cutoff देखें वन टू नाइन सेवन। अगर बात करें क्लोजिंग rank की तो क्लोजिंग rank है five four six two bio engineering biological engineering की, और नाइनटीन में बायोलॉजिकल इंजीनियरिंग की क्लोजिंग rank जो भी थी वो थी फोर सिक्स सिक्स सिक्स, ठीक है। और यहाँ पे भी आप देख पा रहे होंगे कि डुअल डिग्री कोर्स अवेलेबल नहीं है, ठीक है। फिर नेक्स्ट अपन बात करते हैं आईआईटी पटना की। आईआईटी पटना की बात करें तो यहाँ पे आपका सीएस के लिए क्लोजिंग rank हो जाएगा एलेवन ज़ीरो एट टू थाउजेंड ट्वेंटी के अनुसार और टू थाउजेंड नाइनटीन के अनुसार नाइन सेवन सेवन, ठीक है। अगर बात करें क्लोजिंग rank की, क्लोजिंग rank यहाँ मेटलर्जी की है five two two six two thousand twenty के लिए और टू थाउजेंड नाइनटीन के लिए फोर टू सिक्स जीरो, ठीक है। इसी के साथ अपन आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट हमारे पास है आईआईटी इंदौर। आईआईटी इंदौर में सीएस की cutoff है 498 और 2019 में सीएस की cutoff है ट्रिपल फोर, ठीक है। और फिर क्लोजिंग rank की बात करें मेटलर्जी के लिए four two three seven two thousand twenty के लिए और three seven one two two thousand nineteen के लिए। फिर नेक्स्ट आता है हमारे पास आईआईटी मंडी। आईआईटी मंडी में अगर बात करें one two five eight C S का cutoff था टू थाउजेंड ट्वेंटी में और eleven four zero two thousand nineteen में, ठीक है। आप यहाँ पे डुअल डिग्री कोर्स भी आपको मिल जाएगा फाइव फाइव नाइन फाइव जो cutoff था टू थाउजेंड ट्वेंटी के लिए बायोलॉजिकल इंजीनियरिंग में, ठीक है। नेक्स्ट बात करें क्लोजिंग rank की। क्लोजिंग rank यहाँ पे इंजीनियरिंग फिजिक्स की है फोर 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 वन, ठीक है। और और यहाँ पे सेरेमिक इंजीनियरिंग की थी 2019 में three two seven eight. Next अपन बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास है आईआईटी बीएचयू, ठीक है। तो यहाँ पे सीएस की cutoff देखें 380 जो है हमारा cutoff था 2020 में, 367 2019 में, ठीक है। अगर बात करें क्लोजिंग rank की तो 5391 थी 2020 एंड 2020 में क्लोजिंग rank pharma pharmaceutical engineering के लिए और 4476 2019 में जो हमारा क्लोजिंग rank था फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग के लिए। फिर नेक्स्ट बात करें आईआईटी पलक्कड़। पलक्कड़ की बात करें तो 2321 जो है हमारा सीएस की cutoff थी और फिर अगर बात करें क्लोजिंग rank 2019 में सीएस के लिए 1876 थी। और अगर बात करें अपन क्लोजिंग rank की बात करें पूरे आईआईटी की कि आप कितने rank तक वहाँ पे उस आईआईटी के अंदर एडमिशन ले सकते हैं, तो वो था four seven two three civil engineering के लिए और 2019 में 3969, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोलना भूल गया था, जो हमारा बीएचयू के अंदर आपको डुअल डिग्री कोर्स भी मिल जाएगा सेरेमिक इंजीनियर के अंदर, तो उसका cutoff 2019 में था 5569, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं आईआईटी तिरुपति। यहाँ पे देखें सीएस की cutoff 2020 में 1663 और 19 में 1318, ठीक है। आगे बात करें क्लोजिंग rank की, आईआईटी की क्लोजिंग rank की कौन सी क्लोजिंग rank है, तो आपको केमिकल इंजीनियरिंग मिल जाएगा 4761, ठीक है, ये 2020 की है। और केमिकल इंजीनियरिंग मिल जाएगा 4048, यानी कि 19 की cutoff है ये। फिर आगे बात करते हैं आईआईटी आईएसएम धनबाद जो कि झारखंड में है। तो अगर बात करें यहाँ पे सीएस के लिए cutoff 2020 में तो 998 है और 2019 की बात करें तो 1005 है, ठीक है। क्लोजिंग rank देखें college की तो 5309 थी हमारी 2020 में इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग के लिए और 4368 थी आपकी 2019 के अंदर। फिर आगे बात करें यहाँ पे डुअल डिग्री कोर्स भी है, तो आप अप्लाइड जियोलॉजी में डुअल डिग्री कोर्स कर सकते हैं। 5548 जो है इसका cutoff था 2020 में। आगे बात करते हैं अपन आईआईटी भिलाई के लिए। आईआईटी भिलाई में सीएस की 2020 में cutoff थी 2189, 19 में 1972। आगे बात करें अपन college के cutoff की तो यहाँ पे मैकेनिकल आपको 4453 तक मिल जाता अगर 20 की बात करें तो, और यहाँ पे अगर बात करें नाइनटीन की तो 3652 तक आपको मैकेनिकल मिल जाती है। यहाँ पे ई की भी cutoff दी गई है, आप देख सकते हैं, ठीक है। आगे बात करें आईआईटी गोवा की।
तो यहाँ पे देखें वन एट फोर सिक्स जो है हमारा सी एस का cutoff था टू थाउजेंड ट्वेंटी के अंदर, वन सिक्स सिक्स टू जो है टू थाउजेंड नाइनटीन के अंदर। और अगर बात करें college cutoff की तो मैकेनिकल इंजीनियर आपको फोर टू सिक्स फोर तक मिल जाता, ठीक है। और टू थाउजेंड नाइनटीन की बात करें तो थ्री सिक्स जीरो फाइव, ठीक है। आगे बात करें आईआईटी जम्मू की, आईआईटी जम्मू में आपका college का सीएस की cutoff थी टू थाउजेंड ट्वेंटी में टू फाइव फाइव सेवन, टू थाउजेंड नाइनटीन में टू थ्री थ्री टू, ठीक है। आगे बात करें अगर college की क्लोजिंग rank, क्लोजिंग rank की बात करें तो मेटलर्जी की फाइव फोर टू वन थी आपकी ट्वेंटी में और नाइनटीन में थी फोर सिक्स टू जीरो। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जितने भी नए आईआईटी हैं उसमें जो है डुअल डिग्री कोर्स नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, पुराने आईआईटी में आपको डुअल डिग्री कोर्स मिल जाते हैं, अभी एक दो नए आईआईटी भी हैं जिसमें आपको डुअल डिग्री कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन, तो नेक्स्ट हमारे पास लास्ट है आईआईटी धारवाड़। तो यहाँ पे अगर बात करें क्लोजिंग rank कंप्यूटर साइंस की 2020 के अंदर 1891, ठीक है, और 2019 के अंदर 1891, ठीक है। दोनों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोनों सेम cutoff था इस बार, ठीक है। 19 और 20 में कंप्यूटर साइंस की सेम cutoff थी। आगे बात करें तो 2020 में क्लोजिंग rank की तो 3620 मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए था और 19 में क्लोजिंग rank बीटेक के लिए देखें तो थ्री सिक्स टू जीरो मैकेनिकल के लिए था। तो यहाँ पे भी आपको डुअल डिग्री कोर्स नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर बात करें कि इस बार की cutoff यानी कि 2021 की cutoff की अगर बात करें तो आप यहाँ से प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि आपका जो है cutoff कितना रह सकता है, ठीक है, ऑन एन अप्रॉक्स क्या रह सकता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो भी 19 और 20 के बीच में डिफरेंस है सी एस के लिए या फिर आपका क्लोजिंग rank में जो डिफरेंस है, आप वहाँ से आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि इस बार जो है cutoff क्या रहेगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको एस सी एस टी के लिए भी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, अपन एस सी एस टी के लिए भी ज़रूर लाएंगे वीडियो, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.